Welcome to my YouTube channel byasnarayan mishra। हम डिस्कस कर रहे हैं class 10th exercise 6.5 triangle का क्वेश्चन नंबर 11। इसमें दिया है कि एक एरोप्लेन है जो एयरपोर्ट से फ्लाई करता है नॉर्थ डायरेक्शन में और उसकी स्पीड है 1000 किलोमीटर पर आवर। उसी टाइम पे एक दूसरा एरोप्लेन है जो उसी एयरपोर्ट के सेम पॉइंट से और सेम टाइम पर वेस्ट की ओर फ्लाई करता है, उसकी स्पीड दिया है 1200 किलोमीटर पर आवर। हमें ये देखना है कि वन एंड हाफ आवर में जब दोनों प्लेन किसी पॉइंट पे पहुंचेंगे तो उस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कितनी है। तो हमने दिया हुआ है कि फर्स्ट एरोप्लेन की स्पीड है 1000 किलोमीटर पर आवर, इसका मतलब कि वो 1 आवर में फर्स्ट एरोप्लेन 1000 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करता है। सिमिलरली सेकंड एरोप्लेन की स्पीड जो कि साउथ की तरफ मूव हो, मूव हो रहा है 1200 किलोमीटर पर आवर है। इसका मतलब हुआ कि 1 आवर में सेकंड एरोप्लेन डिस्टेंस कवर करती है 1200 किलोमीटर। डायग्राम में आप देख सकते हैं कि नॉर्थ की ओर एक एरोप्लेन जा रहा है और ये 1000 में आप देख सकते हैं वन, वन आवर्स में वन किलो, 1000 किलोमीटर मूव करेगा। इसी तरह से एक दूसरा एरोप्लेन है जो वेस्ट की ओर जा रहा है और ये 1 आवर में 1200 किलोमीटर मूव करेगा। अब मान लेते हैं कि 1 आवर के बाद फर्स्ट एरोप्लेन पॉइंट ए पे पहुंच जाता है और सेकंड एरोप्लेन सी पे पहुंच जाता है। चूँकि जो डायरेक्शन होता है नॉर्थ और वेस्ट उनके बीच में 90 डिग्री बनता है, इस तरह से ए बी सी जो triangle बनेगा वो एक राइट triangle होगा। इसमें हम pythagoras theorem यूज करेंगे। pythagoras theorem के according hypotenuse square base square plus perpendicular square, A B की वैल्यू 1000 है 1000 स्क्वायर, बी सी की वैल्यू 1200 है 1200 स्क्वायर। ए सी स्क्वायर में से जब स्क्वायर हम हटा देंगे तो इस साइड में रूट लग जाएगा। यहाँ स्क्वायर करेंगे तो चूंकि 3 0 है तो स्क्वायर करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं 6 0 आ जाएगा। यहाँ 12 का स्क्वायर 144 और 2 0 है तो 4 0 आ जाएगा। इन दोनों को प्लस करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। अब चूंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 0 दिया हुआ है, इसलिए जब रूट के बाहर जाएगा 2 0, इसका मतलब 100 बाहर होगा। 244 को हम लिख सकते हैं 4 इंटू सिक्सटी वन, फोर का स्क्वायर रूट 2 होता है तो 100 इंटू टू, two hundred root sixty one kilometre हो गया। इसका मतलब कि 1 आवर्स के बाद दोनों एरोप्लेन के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो two hundred root sixty one kilometre होगी। पर चूंकि हमें वन एंड हाफ आवर में दो प्लेन के बीच की डिस्टेंस निकालना है, वन एंड हाफ का मतलब होता है थ्री अपॉन टू, तो हम थ्री अपॉन टू को मल्टीप्लाई करेंगे, 2 का 200 कट जाएगा तो ये हो जाएगा 100, और 100 का 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा three hundred root sixty one kilometre. तो इस तरह से वन एंड हाफ आवर में दो प्लेन के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो three hundred root sixty one kilometre होगी। प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.